राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह आप सभी धर्म प्रेमियों को सादर प्रणाम करती हूँ। कार्तिक का महीना बहुत ही पवित्र बताया गया है। कार्तिक के महीने में तुलसी जी की पूजा करना, सूर्य भगवान को अर्घ्य देना और पीपल पथवारी सींचने का बहुत ही पुण्य फल मिलता है। भगवान विष्णु ने सभी मासों में कार्तिक मास को अधिक पवित्र बताया है और सभी तिथियों में एकादशी तिथि को सबसे अधिक प्रिय बताया है। भगवान विष्णु ने कहा कि जो मनुष्य कार्तिक मास में स्नान और व्रत करता है और पुण्य करता है, वह मुझे सबसे ज़्यादा प्रिय है। उसके ऊपर मेरा हमेशा आशीर्वाद बना रहता है। भगवान विष्णु के प्रिय मास, पवित्र मास को कार्तिक का मास बताया है। यह ज़रूरी नहीं है कि आप पूरे महीने व्रत करें। आप स्नान करके कार्तिक मास के महात्म्य और कार्तिक मास की कहानी को सुनेंगे तो भी आप सभी फलों को प्राप्त करेंगे। संसार के सभी सुखों को देने वाला यही मास बताया गया है। इस मास में जितना भी दान पुण्य किया जाए उसका अनंत गुणा फल मिलता है। कार्तिक मास के सभी दिन श्रेष्ठ बताए गए हैं। कार्तिक मास में तारों की छांव में स्नान करना और तारों की छांव में ही व्रत खोलना ही सबसे अधिक श्रेष्ठ बताया है। आइए अब हम कार्तिक मास के महात्म्य का चौथा अध्याय सुनते हैं। नारद जी बोले कि ऐसा कहकर जब भगवान विष्णु ने मछली का रूप धारण किया और विंध्याचल पर्वत पर तपस्या कर रहे महर्षि कश्यप की अंजलि के जल में जाकर पहुंच गए। महर्षि कश्यप को मछली के ऊपर दया आई तो उन्होंने उसे कमंडल में डाल दिया, परंतु कमंडल में जाते ही मछली ने अपना रूप विशाल कर लिया। तब महर्षि कश्यप ने उसे कुएं में छोड़ दिया, परंतु कुएं में भी वह न समा सकी। उसने अपना रूप और भी विशाल बना लिया। तब महर्षि कश्यप ने उसे तालाब में डाल परंतु तालाब में जाते ही मछली ने अपना आकार और भी विशाल कर लिया। उसके बाद महर्षि कश्यप ने उस मछली को समुद्र में छोड़ दिया। समुद्र में डालते ही मछली ने अपना आकार अत्यंत ही विशाल बना लिया। फिर उस मत्स्य रूपी नारायण ने उस शंखासुर को समुद्र में जाते ही मार डाला। उसके पश्चात शंख को हाथ में लेकर वे बद्री वन में जा पहुँचे। बद्री नारायण में आकर उन्होंने सभी ऋषियों और महर्षियों को बुलाकर उन्हें कहा कि हे ऋषि मुनि, समुद्र में फैले हुए सभी वेदों को ढूंढकर शीघ्र मिलाकर मेरे पास लेकर आओ। तब तक मैं देवताओं के साथ प्रयागराज में ठहरा हुआ हूँ। इसके बाद सभी ऋषि और मुनि उन सब बीजों और वेद मंत्रों को ढूँढने लगे। उन वेदों में से जो भाग जिस ऋषि को मिला वह उसी का हो गया। उस भाग के उसी दिन से वे ऋषि कहलाने लगे। सब वेदों को लेकर ऋषि महर्षि प्रयागराज में आए और उन्होंने वे सब भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी को समर्पित कर दिया। ब्रह्मा जी वेदों को पाकर बहुत प्रसन्न हुए। तब उन्होंने देवताओं और ऋषियों और मुनियों के साथ अश्वमेध यज्ञ किया। यज्ञ के समाप्त होने पर देवता, गंधर्व, यक्ष, नाग भगवान विष्णु को दंडवत प्रणाम करके प्रार्थना करने लगे और वे कहने लगे, हे देव, हे जगन्नाथ, हे स्वामी, हे चतुर्भुज भगवान, हे प्रभु, हमारी प्रार्थना को स्वीकार कीजिए। हम लोगों के लिए यह सबसे बड़ा हर्ष का समय है, इसलिए आप हमें वरदान दीजिए। नष्ट हुए वेद पुनः ब्रह्मा जी को प्राप्त हो गए हैं। हे लक्ष्मीपति, हे मुरलीधर, हे शंख चक्र पद्म गदाधारी, आपकी अनुकंपा से हम देवताओं को यज्ञ का भाग मिला है। यह स्थान आपके प्रसाद से आज पृथ्वी भर में सर्वप्रधान पुण्य को बढ़ाने वाला, मुक्ति, भुक्ति, भक्ति और मोक्ष को प्रदान करने वाला हो। ब्रह्महत्या आदि पापों का नाश करने वाला हो, परम पवित्र और अक्षय फल देने वाला हो, ऐसा वरदान हमें दीजिए। तब भगवान विष्णु ने देवताओं से कहा कि जो कुछ आप लोगों ने कहा है यह मेरा भी ध्येय है। जैसा आप लोगों ने कहा है कि यह स्थान आज से ब्रह्मक्षेत्र के नाम से जाना जाए तो यह आज से ब्रह्मक्षेत्र के नाम से ही पुकारा जाएगा। इस स्थान पर गंगा जी व सूर्य पुत्री यमुना जी का संगम होगा और मैं भी ब्रह्मा जी के साथ यहीं पर निवास करूँगा। यहाँ पर किया गया जप, तप, दान, पुण्य महान फलदायक होगा और कई गुना फल होकर वह मिलेगा। इस जन्म में और पिछले जन्म में किए गए सभी पाप और ब्रह्महत्या यहाँ पर स्नान करने से नष्ट हो जाएंगे। जो लोग अपने पिता आदि का यहाँ आकर तर्पण और श्राद्ध करेंगे वे मेरे स्वरूप को प्राप्त होंगे। वह तीनों प्रकार की मुक्ति को प्राप्त करेंगे। मकर संक्रांति पर माघ मास में प्रातःकाल यहाँ आकर जो स्नान करेंगे, दर्शन करेंगे, वे सब पापों से छूट जाएंगे और मरने पर मोक्ष को प्राप्त होंगे। ठीक उसी प्रकार जिस तरह सूर्य के तेज से अंधकार का नाश हो जाता है। हे मुनीश्वर, मेरे वचन ध्यान से सुनिए। मैं सर्वत्र व्याप्त रहता हुआ भी हमेशा बद्री नारायण में निवास करता रहूँगा और सैकड़ों वर्ष तक किसी दूसरे स्थान पर तप करने का जो फल मिलता है वही फल यहाँ एक दिन में मिल जाएगा। जो मनुष्य मेरे उस स्थान बद्री का आश्रम का दर्शन करेंगे वे जीवन मुक्त हो जाएंगे और समस्त पापों से छूटकर मरने पर स्वर्ग को प्राप्त होंगे।
सूत जी बोले कि ऐसा कहकर भगवान विष्णु अंतर्ध्यान हो गए और उसके बाद सभी देवता भी अपने अपने लोक को चले गए। कहते हैं कि जो मनुष्य कार्तिक मास में इस कथा को श्रद्धा से, भक्ति से सुनते हैं, वे श्री प्रयागराज और बद्री का आश्रम जाने व स्नान करने के समान फल प्राप्त करते हैं। इस प्रकार आज मैंने आपको कार्तिक मास के महात्म्य का चौथा अध्याय सुनाया। आशा करती हूँ आपको यह जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। और अगर आपको यह अध्याय अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में जय हो विष्णु भगवान की जरूर लिखें। भगवान आप सबकी मनोकामनाएं जरूर पूरी करेंगे। धन्यवाद।